नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपसे उस विषय पर चर्चा करना चाहता हूं कि हमारे देश में बहुत सारे पशु शुभ चिंतक, जीव जंतुओं के शुभ चिंतक और हमारे कुछ अभी नए नए जो वैज्ञानिक मतलब पढ़े लिखे बच्चे हुए हैं, तो वो लोग सोसाइटी में एक संदेश दे रहे हैं कि हमें गाय भैंसों का दूध नहीं पीना चाहिए। उसके वो दो तीन कारण गिनाते हैं। एक वैज्ञानिक कारण वो गिनाते हैं कि जो एनिमल प्रोटीन होता है, कोई भी एनिमल प्रोटीन जो एनिमल के आ, मतलब उत्पादों से दूध, मांस इत्यादि के द्वारा जो हमें प्राप्त होता है वो बॉडी के लिए हार्मफुल है। एक तर्क उनका ये है। दूसरा तर्क वो देते हैं कि बड़ा ही मानवता और इंसानियत से जुड़ा हुआ ये मतलब तर्क है। वे कहते हैं कि आ, गाय के दूध में पहला अधिकार बछड़े का होता है, इसलिए बछड़े को पीने देना चाहिए और इंसानों को नहीं पीना चाहिए, नहीं पीने देना चाहिए दूध। तो मैं आज इन दो तर्कों के विषय में आपसे चर्चा करना चाहता हूं। आप इस तर्क को ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि ये विचारधाराएं अगर समाज में ज़्यादा दिन तक फैली रहीं तो उसका दूरगामी परिणाम बहुत बुरा होगा। इसलिए मेरी बात को आप ध्यान से सुनिए और मेरी बातों को आप लोगों को बताइए कि इस प्रकार की भ्रांतियां लोग ना फैलाएं। तो पहला तर्क वे देते हैं कि एनिमल प्रोटीन के विषय में कि जो जंतुओं के द्वारा जो प्रोटीन हमारे शरीर को प्राप्त होता है, चाहे वो दूध के रूप में, चाहे वो मांस के रूप में, चाहे पनीर के रूप में। मैं मांस इत्यादि की बात नहीं करूंगा, मैं दूध की उत्पाद के रूप, दूध और पनीर इत्यादि के विषय में चर्चा करना चाहता हूं। तो पहली बात मैं बता दे रहा हूं कि जितने भी लोग दीर्घायु हुए हैं, आज तक की पचासी नब्बे साल सौ साल जिनकी ज़िंदगी हुई है, हमारी बैठक जब भी उनके साथ हुई है तो उन्होंने एक बात कहा है कि हमने अपने जवानी में बहुत दूध दही खाया है। इससे ये बात तो साबित होती है कि दूध दही से उनकी उम्र बढ़ी है, घटी नहीं है। हाँ, सवाल यह पैदा होती है कि जो आजकल साइंटिफिक शोध जो एनिमल प्रोटीन्स के विषय में, जो खासकर दूध में जो प्रोटीन पाया जाता है उसके विषय में कहते हैं, तो मैं उनको बता देना चाहता हूं कि दूध में जो प्रोटीन पाया जाता है वो इजी डाइजेस्टेबल, सुपाच्य होता है वो, इसलिए आप उसमें आप मत गिनिए कि वो आपके शरीर को नुकसान पहुंचाएगा। तो यहाँ सवाल पैदा होता है कि क्या हमें दूध दही का सेवन करना चाहिए। तो मैं आप लोगों को एक बात ज़रूर सलाह देना चाहता हूँ कि दूध चूंकि एक हाई एनर्जी फूड है, वो उसमें बहुत एनर्जी है, बहुत पोषक तत्व हैं, इसलिए दूध आपको पीना तो चाहिए, लेकिन आप दूध पी के आराम तलब जीवन से थोड़ा बचें। एक्सरसाइज, व्यायाम अपने जीवन में आप शामिल करेंगे तो दूध आपके शरीर को बहुत फ़ायदा करेगा। और दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं कि दूध का जो उपभोग है वह समाज में अवश्य होना चाहिए। इससे इंसानों का हित तो है ही, अब सवाल पैदा होता है कि क्या हमें दूध पीना चाहिए? ये बछड़े के बछड़े का पहला अधिकार दूध में होता है, तो क्या इंसानों को दूध पीना चाहिए? उसके विषय में मैं आपको बता देना चाहता हूं कि दूध अवश्य पीना चाहिए। इसके दो कारण मैं बताता हूं। पहला कारण तो यह है कि समाज में जब तक कोई चीज़ लाभप्रद नहीं होगी उसकी देखरेख नहीं की जाएगी। हम गौ सेवा की बात करते हैं, यदि गौ सेवा से हमको किसी प्रकार का लाभ प्राप्त नहीं होगा, समाज के लोगों को किसी प्रकार का लाभ प्राप्त नहीं होगा, तो वो गौ सेवा का कार्य नहीं करेंगे। ये एक कटु सत्य है। तो इस हिसाब से हम चाहते हैं कि लोग दुग्ध उत्पादों का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें, क्योंकि यह स्वास्थ्य के लिए भी लाभप्रद है, साथ में ये गौवंश के लिए भी लाभप्रद है। और दूसरा तर्क जो आता है कि भाई बछड़े का पहला अधिकार है इसलिए उसका हक मार के इंसानों को नहीं पीना चाहिए, तो उस पर भी मैं बताता हूं आपको कि गौ माता के अंदर जो लोग जो लोग ऐसा तर्क दे रहे हैं कि बछड़े का पहला अधिकार है, वो एक स्तर पे तो सही है, लेकिन दूसरे स्तर पे यह बात समझ में आ रही है कि वो लोग अनुभवहीन और अज्ञानी लोग हैं। वो जीव जंतुओं से प्यार करते हैं लेकिन उनको अनुभव की कमी है। बता देना चाहता हूं कि गाय के शरीर में ऐसी क्षमता होती है कि वो अपने बच्चे को जितने दूध की आवश्यकता होती है उससे दो तीन गुना ज़्यादा, चार गुना ज़्यादा, और बड़ी नस्ल की जो गायें होती हैं, गिर हो गया, साहीवाल हो गया, ये सारी तो बहुत गुना ज़्यादा उत्पादन करती हैं। अगर उनके बच्चे को दूध की आवश्यकता एक लीटर की है, वो दस दस लीटर दूध देते हैं। यदि उनका बच्चा दस लीटर दूध पिएगा तो गौ पालक, जिन्होंने कुछ वर्षों तक गौ पालन किया है, वो जानते हैं कि बच्चे को दस्त पड़ जाता है और बछड़ा मारा जाता है, वो उसके लिए जानलेवा हो जाएगा। ज़्यादा दूध अगर वो पिएगा तो वो जानलेवा हो जाएगा। इसलिए जो एक संतुलन हजारों लाखों साल से जो चला आ रहा है कि इन जो किसान है तो बच्चे के लिए भी दूध छोड़ते हैं, परिवार के लिए भी दूध निकालते हैं, वो कल्चर बिल्कुल सही है, तब तो इतने सालों से चलता आ रहा है ये। तो बच्चे को जितनी दूध की आवश्यकता होती है उससे ज़्यादा दूध एक गौ उत्पादित करती है, इसलिए गौ को माता कहा जाता है, क्योंकि उसमें दूध उत्पादन क्षमता सामान्य से बहुत ज़्यादा होती है। इंसान ने गौ का पालन ही क्यों किया, अन्य जीव जंतुओं का पालन क्यों नहीं किया? क्योंकि गौ का उत्प, दूध उत्पादन क्षमता दूसरों से ज़्यादा है। और रही बात, हम तो चाहते हैं कि न सिर्फ दूध बल्कि गोमूत्र, पंचगव्य, सारी चीज़ें मार्केट में ज़्यादा से ज़्यादा बिके, क्योंकि उनका सीधा लाभ फिर कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में गौ माता को जाना ही है। इसलिए यह तर्क मत दीजिए कि लोग दूध का उत्पादन ना करें, क्योंकि जिस दिन लोग दूध का दूध का उपभोग छोड़ देंगे उस दिन से गौ माता की और दुर्दशा हो जाएगी। आज जो थोड़ी बहुत समाज में जो उनका एक मूल्य बना हुआ है तो वो दूध के कारण बना हुआ है। इसलिए मैं चाहता हूँ लोग दूध दही का सेवन करें और दूध दही के सेवन से उनके जीवन में निश्चय ही उनका विकास होगा, शारीरिक और बौद्धिक विकास होगा। और इस प्रकार के कुतर्क ना फैलाएं कि एनिमल प्रोटीन होता है इसलिए दूध ना पिएं, बछड़े का पहला अधिकार इसलिए दूध ना पिएं। दूध सब खुल के पीजिए, गौ माता की सेवा करिए, ये एक अच्छा कल्चर है। खाने पीने को उनको विशेष ध्यान दीजिए। मैंने अब कोशिश की है आप लोगों को अपनी बात समझाने की। जय हिंद, जय भारत।